IPL का 35 मुकाबला गुजराट टाइटन्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच डिवाई पाइटिल स्टेडियम में खेला जा रहा है इस मुकाबले में गुजराट ने टोस जीता और पहले बल्ले बाजी चुनी गुजराट की तरफ से बैटिंग करने मेदान में उतरे रिदिवान साहार शुम्मन गिल हालाकि शुम्मन गिल टीम साओधी की गेंद पर आउट होकर पवेलियन चलते बने लेकिन उसके बाद मेदान में उतरे हार्दिक पांडिया जो अपनी तूफानी बल्ले बाजी के लिए जाने जाते हैं और मेदान पर आते ही उन्होंने अपना तूफान दिखा भी दिया ताबर तोड बल्लेबाजी की, लगातार चोके और छको की बरसात की और शानदार 50 जड़ी शुमांगिल के जल्दी पवेलियन लोटने के बाद कप्तान हर्दिक पांडया और रिदिमान शाहा ने टीम की पारी को संभाला और एक अच्छी साजेदारी भी की हार्दिक पांडया के 50 होते ही मैदान में खुशी का माहोल हो गया स्टेडियम में बैठे हार्दिक पांडया के फैंस भी खुशी से जूम उठे आपको बता दे कि आईपेल की सीजन में डेब्यू करने वाली गुशुराद टाइटन्स पॉइंट टेबल में 10 अंकों के साथ दूसरे नंबर पर है वहीं केक्यार साथ वे नंबर पर है केक्यार की नजर फिर से जीत की पटरी पर लोटने की है लेकिन उसके सामने हैं गुशुराद की मजबूत चुनोती और हार्दिक पांडिया जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे हैं उसे देखकर तो यही लगता है कि आज वो ये मुकाबला भी जीत कर ही दम लेंगे तो आप भी हार्दिक पांडिया की इस तुफानी बल्लेबाजी पर अपनी राय जरूर रखिए साथ इस वीडियो को शेर कीजिए और जुड़े रहे हैं हैडलाइन स्पोर्स के साथ